Let's crack B.Arch 2021। Hello दोस्तों, 2D composition का ये मैंने यहाँ पर क्वेश्चन लिया है, basic geometrical shape of a mango using only two colours. मतलब कोई भी दो कलर यहाँ पर यूज़ करना है और ज्योमेट्रिकल शेप देखो, यहाँ मैंगो का मैंने यहाँ ज्योमेट्रिकल शेप निकाल लिया और उसके अंदर ज्योमेट्रिकल शेप के कंपोजिशन करना है। तो दोस्तों ये मैंगो का शेप मैंने निकाल लिया और इसके अंदर मैं ट्रायंगल, रेक्टेंगल, स्क्वायर और सर्कल्स, तो ये चीज़ें मैं यहाँ पर ऐड करके इनको निकाल के एक कंपोज मैं बना रहा हूँ। तो ये कंपोज यहाँ पर कंप्लीट हो गया, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं रेड और ग्रीन ये कलर यूज़ करने वाला हूँ। तो इसके आप शेड्स बना सकते हैं, लाइट डार्क ऐसे शेड्स यहाँ बना के आप इसमें फिल कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने डार्क रेड कलर यहाँ पर यूज़ किया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि जो जो पार्ट यहाँ दिख रहे हैं उसमें मैं कलर फिल करने वाला हूँ। तो यहाँ रेड कलर मैंने लिया है। तो ये एक कंपोजिशन मैं यहाँ निकाल के दिखा रहा हूँ, उसमें कलर फिल करके दिखा रहा हूँ। तो ये किस तरह आएगा ये आप देख सकते हो। तो दोस्तों इसके बाद मैं पोर्ट्रेट ये सब्जेक्ट लेने वाला हूँ।
एक्चुअली यहाँ से ही मैं स्टार्ट करने वाला था पोर्ट्रेट, पर मुझे कुछ डिमांड आई इस तरह का आप कंपोजिशन लीजिए। तो ये कंपोज मैं आपको यहाँ बनाकर दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों टी शर्ट पे भी इस तरह का कंपोजिशन आपको आ सकता है कि टी शर्ट के लिए एक डिज़ाइन बनाओ, उसमें ज्योमेट्रिकल शेप्स यूज़ करो। टी शर्ट के लिए एक अच्छा सा डिज़ाइन आप बनाओ। तो ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अभी जो पेंसिल मैं यूज़ कर रहा हूँ वो थोड़ी लाइट कलर की पेंसिल यहाँ पर मैंने ली है। रेड की शेड यहाँ मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि पहले मैंने डार्क कलर यूज़ किया, अभी उसका ही एक शेड मैं यहाँ यूज़ कर रहा हूँ। तो दोस्तों अगर आपको ऐसा बताया है कि दो कलर यूज़ करो या तीन कलर यूज़ करो, चार कलर यूज़ करो, तो उसके शेड्स आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन पर्टिकुलरली प्राइमरी कलर अगर बताया है या सेकेंडरी कलर बताया है तो आपको वही कलर यूज़ करने पड़ेंगे, उसमें उसके शेड्स नहीं चलेंगे। तो ये जो क्वेश्चन था इसमें ये बताया गया है कि कोई भी आप दो कलर यूज़ कर सकते हो और उसके शेड्स भी बना सकते हो। तो यहाँ पर मैं उसके जो रेड कलर की शेड्स है वो यहाँ यूज़ कर रहा हूँ। जो जो पार्ट ओवरलैपिंग मैंने किए हैं, और ओवरलैपिंग करने के बाद जैसे स्क्वायर, ट्रायंगल, सर्कल, ये एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करने के बाद जो पार्ट यहाँ हमें मिले हैं उसमें मैं अलग अलग एक ही कलर के शेड्स यहाँ मैं फिल कर रहा हूँ। तो ये रेड कलर होने के बाद फिर मैं इसमें ग्रीन कलर यूज़ करने वाला हूँ। तो ये कंपोज आपको देखना है कि कैसा बनता है। तो आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हो, अलग अलग शेप्स लेकर उसमें ट्रायंगल, सर्कल, रेक्टेंगल, स्क्वायर ये ओवरलैप करके आप कलर फिल कर सकते हो। तो यहाँ मैं अभी green colour, dark green colour use कर रहा हूँ। तो डार्क ग्रीन कलर के जो पार्ट है, जो जो पार्ट आएंगे उसमें मैं डार्क ग्रीन कलर फिल करूँगा। फिर उसकी शेड, लाइट शेड भी यूज़ करूँगा। तो इस तरह ये आपको जो भी 2D design बनाया है, 2 डायमेंशन डिज़ाइन, तो उसमें इस तरह के कलर फिल करने हैं। तो दोस्तों कंपोजिशन का क्वेश्चन तो आपको आता ही है, तो उसकी अगर प्रैक्टिस करोगे तो इसके मार्क्स अच्छे से आपको मिल सकते हैं। और शार्प कलरिंग करना है जो भी पार्ट है उसके अंदर। नेक्स्ट प्लेन कलर भरने की कोशिश करो और जो पेंसिल का बॉक्स आप लोगे तो वो ज़्यादा से ज़्यादा शेड वाला अगर लेंगे तो उसमें आपको ग्रेडेशन करते आएगा, क्योंकि एक ही कलर के आपको 4-5 पेंसिल्स उसमें मिल सकती है। 48 कलर का अगर बॉक्स आपने लिया तो उसमें उसके अंदर एक एक कलर के 4-4 शेड्स आपको आ जाएगी, तो वो कलर करने के लिए आसानी हो जाती है। तो दोस्तों यहाँ ग्रीन कलर में डार्क ग्रीन कलर यहाँ यूज़ कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं डार्क ग्रीन कलर यहाँ मैंने कंप्लीट कर लिया। अभी डार्क ग्रीन कलर की जो कुछ पार्ट मुझे लगा कि यहाँ फिल करना चाहिए वो मैं यहाँ कंप्लीट करके फिर लाइट ग्रीन कलर मैं यूज़ करने वाला हूँ।
तो दोस्तों पोर्ट्रेट में ग्रैंड पेरेंट्स या कुछ हीरो हीरोइन मतलब फेमस पर्सन या आपके टीचर, मम्मी डैडी या आपका छोटा भाई, ऐसा कोई भी आ सकता है, भाई बहन जो भी है, तो ये कुछ भी आ सकता है। तो इसलिए उसकी प्रैक्टिस अगर आप अच्छे से करोगे तो आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। तो वो मैं पोर्ट्रेट का जो सब्जेक्ट है ये मैं थोड़ा बेसिक से लेने वाला हूँ, क्योंकि पोर्ट्रेट जनरली सभी को हार्ड जाता है। तो उसका अगर बेसिक आपको समझ में आया और जो मैं बताऊंगा उस तरह अगर प्रैक्टिस की तो उसकी मैं ट्रिक भी बताऊंगा कि किस तरह आप इजीली वो क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, वो भी मैं बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर रिपीट मैंने रेड कलर लिया है, लाइट रेड कलर, और उसको मैं फिल कर रहा हूँ। उसके बाद फिर लाइट ग्रीन कलर मैं यूज़ करने वाला हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो जो बचा है, जहाँ मुझे लगा कि ये वाइट दिख रहा है, तो यहाँ भी मैंने लाइट ग्रीन कलर की पेंसिल मैंने ली है और ये आपको दिखेगा कि लाइट ग्रीन कलर मैं किस तरह फिल कर रहा हूँ। तो दोस्तों आपके कुछ अगर क्वेश्चंस हैं तो ज़रूर कमेंट्स में लिखिएगा, और एप्टीट्यूड के भी जो वीडियोज़ है अपलोड करना स्टार्ट कर दिए है। तो उसका जो एप्टीट्यूड का बेसिक जो है वो अगर आप अच्छे से गौर से देखेंगे, सुनेंगे और समझेंगे तो मेरी गारंटी है कि उसमें आपको काफ़ी अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं। नियर अबाउट 200 मार्क्स का वो आता है, तो आपको 180 तो मिलने ही चाहिए। अगर आप उसको समझ के वो वीडियो अगर देखेंगे और समझ लेंगे और वैसे प्रैक्टिस करोगे तो आपको 100% जितने मैंने मार्क्स बताए उतने आपको मिल जाएंगे। तो अभी ये लास्ट कलर में यहाँ ग्रीन कलर की अलग शेड है, थोड़ी और लाइट, तो ये यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों सब्जेक्ट कोई हार्ड नहीं है, उसके लिए सिर्फ हार्ड प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और हार्ट से प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो ये बात आप समझ लेंगे और प्रैक्टिस करोगे तो आपको काफ़ी अच्छे मार्क्स, मतलब कि जो मैंने बताया है कि आप क्रैक कर सकते हो पीआर, तो क्रैक कर सकते हो। तो दोस्तों कमेंट्स ज़रूर देना है, वीडियो कैसा लगा ये बताना है, शेयर सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करना। Thank you very much.